इधर लखनऊ के किंग जॉर्ज मेडिकल यूनिवर्सिटी पहुंचे उप मुख्यमंत्री ब्रजेश पाठक। डिप्टी सीएम के औचक निरीक्षण से हड़कंप मच गया। डिप्टी सीएम ने मरीजों और तीमारदारों से बातचीत की। उन्होंने समस्याएं दूर करने के निर्देश भी दिए। प्रसिद्ध किंग जॉर्ज मेडिकल यूनिवर्सिटी पहुंच गए अचानक उप मुख्यमंत्री और स्वास्थ्य मंत्री ब्रजेश पाठक। हड़कंप मच गया वहां पर। मरीजों और तीमारदारों से उन्होंने बातचीत की। वहीं तत्काल मौके पर उन्होंने उनका फीडबैक लिया और यूनिवर्सिटी के अधिकारियों और व्यवस्थापकों से उन्होंने कमियों को दूर करने को कहा, कमियां दूर करने के निर्देश दिए। ग्रेटर नोएडा से खबर है, दो पक्षों में वहां पर जमकर ईंट पत्थर चले हैं। बताया गया है कि मामूली विवाद के बाद दोनों ओर से पत्थरबाजी होने लगी। इसमें कई लोग घायल हो गए। वायरल वीडियो ग्रेटर नोएडा के दनकौर थाना इलाके का बताया जा रहा है। तस्वीरें आप देखिए कैसे पत्थरबाजी हुई ग्रेटर नोएडा में। पत्थरबाजी में कई लोगों के घायल होने की खबर है। दो पक्षों के बीच जमकर पत्थरबाजी ग्रेटर नोएडा में। मामूली सा विवाद था, एक दूसरे पर जमकर पत्थर बरसाए दोनों ही पक्षों के लोगों ने। और ये ग्रेटर नोएडा की ये फुटेज आप देख रहे हैं। जमकर पत्थरबाजी, मामूली से विवाद में ईंट और पत्थर एक दूसरे पर बरसाए गए दो पक्षों के बीच। तो ये बड़ी खबर और ये एक्सक्लूसिव वीडियो आप देख रहे हैं। ये देखिए आप कैसे दोनों पक्षों ने आक्रामक तरीके से एक दूसरे पर ईंट और पत्थरों की बारिश कर दी। विवाद मामूली था लेकिन आक्रमण दोनों पक्षों की ओर से किया गया ईंट और पत्थर के द्वारा। इधर मऊ में रोडवेज की बस अचानक दुकान में जा घुसी। रोडवेज बस की चपेट में कंडक्टर आ गया और कंडक्टर को कोई खास चोट नहीं आई है, ये राहत की बात है। दुकान में काम कर रहे दो लोग जरूर घायल हो गए। ये बड़ी खबर मऊ से। रोडवेज की बस अचानक दुकान में जा घुसी, दो लोग घायल हो गए जो उस दुकान में काम कर रहे थे बस की चपेट में आकर, लेकिन कंडक्टर को कोई चोट नहीं आई। तस्वीरें आप देख लीजिए, मऊ की तस्वीरें, और आप देखिए जब ये घटना हुई उसके बाद क्या हुआ। ये दुकान और रोडवेज की बस अचानक इसी दुकान में जा घुसी और जो मजदूर इसमें काम कर रहे थे वो इसकी चपेट में आकर घायल हो गए। ये देखिए आप, रोक रोका जा रहा था लेकिन ये बस रुकी नहीं और सीधे दुकान में घुसती चली गई। देखिए आप क्या हुआ ये समझना होगा।
कंडक्टर रोडवेज बस की चपेट में आया, लेकिन उसे कोई खास चोट नहीं आई है, ये राहत की बात। लेकिन जो लोग दुकान में मौजूद थे उनमें से दो घायल हो गए। ये मऊ की फुटेज आप देख रहे हैं, सी सी टी वी फुटेज है ये। देखिए, बस चलती चली आ रही है, रोडवेज की बस है, सरकारी रोडवेज की बस है, और घुस गई दुकान में और दो लोग घायल। समझना यह है कि ये हुआ कैसे, क्या ड्राइवर को यह बात समझ में नहीं आई, ड्राइवर ने कंट्रोल खो दिया बस पर से, हुआ क्या जिससे कि बस काबू से बाहर हुई और दुकान में जा घुसी, यह बड़ा सवाल है। लेकिन चपेट में लिया उसने, दो लोग घायल हुए। चपेट में कंडक्टर भी आया, लेकिन उसे कोई खास चोट नहीं आई।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।